मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज के वीडियो में हम लोग ताला चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जिसके लेखक कौन है? देवेंद्र नाथ शर्मा, ठीक है। हम लोग अभी हिंदी पचास मार्क्स कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग मतलब हम लोगों को हिंदी पचास मार्क्स में कहानी में भी छः पढ़ना है और पोएम में भी छः पढ़ना है। तो कहानी में जो छः पढ़ना है उसमें से हम लोग पाँच पढ़ चुके हैं। आज हम लोगों का छठा चैप्टर है। इस तरीके से हम लोग का कहानी कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम लोग पोएम पढ़ेंगे, फिर हम लोग व्याकरण पढ़ेंगे। हिंदी पचास मार्क्स हम लोग पूरा कंप्लीट करेंगे इसी चैनल पे पार्ट टू के लिए, ठीक है। देवेंद्र नाथ शर्मा का निबंध ताला की समीक्षा करें या ताला शीर्षक निबंध की विशेषताओं को बताएँ। तो ताला देवेंद्र नाथ शर्मा का एक सार्वगर्भित व्यक्तिगत निबंध है। इस निबंध में लेखक ने ताला के माध्यम से समाज के कई ज्वलंत प्रश्नों को उभारा है। समाज में कई तरह के लोग होते हैं, चोर डकैत, साधु संत, सज्जन दुर्जन, धनी गरीब, समाज पोषक, समाज पोषक एवं समाज शोषक। कुछ लोग होते हैं कि बुराई का प्रतिरोध नहीं करते, तो कुछ लोग बुराई बुराई का बलपूर्वक प्रतिरोध करते हैं। मानव स्वभाव में कई तरह की दुर्बलता होती है। इस दुर्बलता का कारण भी समाज ही होता है। समाज में दुखमय, पापमय, निष्ठापूर्ण एवं अशोभन कार्य करने वाले लोग भी होते हैं। चोर डकैत इसी श्रेणी में आते हैं। लेखक ने इस संबंध के माध्यम से यह स्पष्ट किया है कि चोरी, डकैती, अपहरण या अन्य तरह के अनाचार के लिए हमारा समाज ही दोषी है। ताला का प्रयोग सामान्यतः सभी लोग करते हैं। घर से बाहर जाते ही हम द्वार पर ताला लटका देते हैं। ताला का प्रयोग हम घर की सुरक्षा के लिए करते हैं, लेकिन घर की निगरानी और रक्षा करने की शक्ति ताले में नहीं होती। वह निरीह, अचेतन, निष्प्राण प्राणी होता है। किसी तरह की विरोधी शक्ति उसमें नहीं होती। लेखक की दृष्टि में घर की रक्षा ताला नहीं करता, वह तो मात्र यह संकेतित करता है कि घर का मालिक घर के बाहर है, अब इस घर की रक्षा का दायित्व समाज पर है, अगल बगल के रहने वाले के ऊपर है। इसलिए घर के मालिक के अतिरिक्त जब कोई अन्य व्यक्ति ताले पर हाथ लगाता है तो घर से परिचित लोगों का ध्यान उधर चला जाता है और वे घर की रक्षा के लिए उद्यत हो जाते हैं। वस्तुतः ताला का प्रयोग सज्जन व्यक्तियों के लिए किया जाता है, चोर और डाकुओं के लिए के लिए नहीं। ताला देखकर सज्जन व्यक्ति समझ जाते हैं कि घर का मालिक घर से बाहर है, यहाँ रुकना ठीक नहीं। चोरों के लिए ताला तो नगण्य है, बल्कि वह इतनी नान करा देता है कि घर वह इतनी इत्मीनान करा देता है कि घर में कोई भी नहीं है, कोई भी विरोध करने वाला नहीं है। ताला देखकर तो चोरों की हँसी आती है, क्योंकि पुलिस की अपेक्षा चोर डाकू की बुद्धि अधिक प्रखर होती है। साथ ही चोर डकैतों का संपर्क पुलिस वालों से अधिक रहता है। रक्षा के लिए जितने आज अधिक चौकस रहते, जितने आज अधिक चौकस रहते हैं, चोरी के कारगर तरीके भी अधिक से अधिक ईजाद हो, होते गए हैं। लेखक की दृष्टि में ताला पूंजीवाद का प्रतीक है। यह देश गौतम बुद्ध और महावीर का है। यहाँ धन का संग्रह अच्छा नहीं समझा जाता। लोग वीतराग होकर जीवन व्यतीत करते थे। राजा रघु ने तो विश्वजीत यज्ञ में अपना सब कुछ दान कर दिया था। राजागण प्रजा के हित के लिए राजदंड स्वीकार करते थे। उसकी निजी संपत्ति कुछ भी नहीं थी, लेकिन आज का समाज स्वार्थी बन गया है। हम आज तृष्णा के दलदल में खोते जा रहे हैं। हम केवल अपने आप में ही सिमट गए हैं। कबीर ने तभी तो कहा है, मोर तोर की जेबड़ी बटी बंधा संसार, दारा कबीरा क्यों बंधे जाके नाम आधार। अपरिग्रह की भावना से जीवन यापन करने वाले साधु संतों के यहाँ चोरी कहाँ होती है? चोरी होती है जो परिग्रही है उनके यहाँ। आज हमारा समाज धन संचय में संलग्न है। उसे किसी तरह से धन चाहिए, चाहे चोरी हो, तस्करी हो, अपहरण हो, छल हो, रिश्वत या स्मगलरी हो, सिर्फ पैसा चाहिए, चाहे ढंग कोई भी हो। लेखक ने कहा है कि यह चीज़ मेरी है, इसी भावना से पूंजीवाद पूंजीवाद का आरंभ होता है। मनुष्य अपने सुख, अपनी सुविधा, अपने आराम के लिए बटोर संजोकर वस्तु रखना चाहता है और जिसे वह संयोज कर रखता है उसे किसी को देना नहीं चाहता। वस्तु के प्रति अतिशय ममत्व का जो भाव है वह पूंजीवाद का मूल है और पूंजीवाद के साथ रक्षा का प्रश्न अनिवार्यतः लगा है। आज मानव जीवन में एकमात्र उद्देश्य कंचन संग्रह है। इसी भावना के कारण मनुष्य में परस्पर घृणा एवं विद्रोह की भावना फैल रही है। व्यक्तिगत व्यक्तिगत भोगवाद के कारण ही हमें आज ताले की आवश्यकता पड़ती है। जो वस्तु मेरी है वह मेरी ही रहे, कोई दूसरा उसे ग्रहण नहीं कर सके, इसलिए ताले की आवश्यकता होती है। अगर संचय की प्रवृत्ति नहीं रहे तो समाज के सभी अन्यायपूर्ण शोषणों का अंत हो जाएगा। आज समाज व्यवस्था में जो विषम समस्याएं उभर रही है उसका कारण धन संचय ही है। वर्तमान जीवन के सभी संघर्षों एवं विघटनकारी तत्वों का मूल यही अर्थ संचय की भावना है। दिनकर जी ने कहा है, इस व्यक्तिगत भोगवाद से फूटी विष की धारा, तड़प रहा जिसमें मरकर मानव समाज यह सारा। जिसके पास जितना धन होता है उसकी सुरक्षा का भार भी उतना ही बड़ा होता है। हम देखते हैं कि बैंकों और खजानों में अपार धन रहता है, अतः उसकी सुरक्षा के लिए ताले भी बड़े होते हैं तथा संगीनधारी सैनिक भी प्रतियुक्त रहते हैं। ताले खजाने की रखवाली करते हैं, लेकिन ताले की रखवाली सैनिक करते हैं। इतनी सुरक्षा के बाद में बैंक लूट लिए जाते हैं, डकैतियाँ होती रहती है। ताला का संबंध मानव सभ्यता से अत्यंत ही घना है। जब हम जंगलों में रहते थे, हमारी आवश्यकता सीमित थी, तब हमें हमें स्वार्थ की भावना नहीं थी, ऊंच नीच और धनी गरीब की भावना नहीं थी। हमें संतोषपूर्वक जीवन यापन करते थे, सबों को मित्र भाव से देखते थे, किसी तरीका किसी तरह का परिग्रह नहीं था, अतः ताले की आवश्यकता ही नहीं थी। तब लोगों के जीवन में शांति थी। अशांति तो आज है, इसका कारण हमारी अर्थ लोलुपता ही है। गीता में तभी तो श्री कृष्ण ने कहा है, विहाय काम नये सर्वान् पुमाश्चरित निष्प्रय निर्भमो निरहंकार स शांतिमधिगच्छति। आज हमारे चतुर्दिक शोषण का मंच खड़ा है। अर्थोपार्जन के लिए नित नित नए प्रपंच गढ़े जा रहे हैं। सत्ता में तस्कर वृत्ति एवं स्वार्थपरता की प्रवृत्ति बढ़ रही है। पूरा देश आज बेईमान बन गया है। अतः ताले की आज नितांत आवश्यक हो आवश्यकता हो गई है। लेकिन कभी कभी सोचता है कि चोर समतावादी है, वह सभी में बराबरी लाना चाहता है, महल और झोपड़ी की ऊंचाई में समान समता बैठाना चाहता है, भाव अभाव को एक कराने की सद सदिशता से प्रेरित होकर कार्य करना चाहता है। पैसे का उपार्जन अन्याय से ही किया जाता है, किसी के हक पर अपना हक कायम करना पड़ता है। वैसे तो कोई भी काम अपने आप में बुरा नहीं होता, देश काल और परिस्थिति के अनुकूल ही अच्छाई बुराई और पाप पुण्य की परिभाषा दी जाती है। अतः चोरी बुरी चीज़ है, लेकिन तस्करी, अपहरण, रिश्वतखोरी और राजनीतिक स्तर पर होने वाले करोड़ों का घोटाला क्या है? चोर को हम बुरा मानते हैं, लेकिन तस्कर, रिश्वतखोर और नटवरलाल बने राजनेताओं को आदर देते हैं। यह कहाँ का न्याय है? भ्रष्ट अधिकारी तो चोरों से भी गए बीते हैं। भाषणों में राष्ट्रवाद का नारा लगाने वाले लोग रात दिन शोषण के दलदल में फंसे हैं। आखिर उन्हें हम क्या मानेंगे? ताला शीर्षक निबंध के द्वारा लेखक ने यह स्पष्ट किया है कि समाज के समुचित उन्नयन के लिए आर्थिक विषमता की समाप्ति आवश्यक है। हमारी स्वार्थपरता के कारण ही समाज में छल प्रपंच, लूट, डकैती, अपहरण एवं रिश्वतखोरी होती है। किसी वस्तु के प्रति अतिशय ममत्व ठीक नहीं, इसी से पूंजीवाद का जन्म होता है। सुविधा खोजी लोगों के कारण ही समाज में आर्थिक उत्पीड़न होता है। तो ये हम लोग का ताला चैप्टर था और इस तरीके से एक बार हम लोग अपना सिलेबस देखेंगे, ठीक है। आप लोगों को इस चैनल से बने रहना है। हिंदी पचास मार्क्स पूरा मैं आप लोगों को पढ़ा दूँगी और आप लोगों को स्टोरी सुनने में भी मज़ा आ रहा होगा, ठीक है। चलिए हम लोग देखिए कौन कौन चैप्टर कंप्लीट कर लिए। हम लोग का धोखा कंप्लीट, जुलूस कंप्लीट, साहित्य कंप्लीट, सुभान खान कंप्लीट, विष के दांत कंप्लीट, ताला कंप्लीट। इस तरीके से हम लोगों का स्टोरी सेक्शन होता है आज कंप्लीट। अब हम लोग कल क्या पढ़ेंगे? मातृभूमि, ठीक है। हम लोगों को कौन कौन सा पढ़ना है? मातृभूमि पढ़ना है, अन्वेषण, मनुष्य की समानता, आ धरती कितना देती है, मंजिल दूर नहीं है, जाहिद और दीवाना, ठीक है। इसके बाद हम लोग संक्षेपण, मुहावरे एवं लोग, ये सारा कुछ हम लोग पढ़ लेंगे, आप लोग को टेंशन नहीं लेना है बस। और मैं आप लोग को बता दूं, ये जो हिंदी पचास मार्क्स होता है वो आप लोग का डेढ़ घंटा का एग्जामिनेशन होता है और पचास मार्क्स का मैं बोल रही हूँ तो पचास मार्क्स का ही रहा होगा। और तीस नंबर हम लोगों की कहानी जो हम लोग पढ़ रहे हैं ना उससे आएगा, ठीक है। एक कहानी वाला में से आएगा और एक कविता वाला में से आएगा। हम लोग दो क्वेश्चन हम लोग का आएगा पंद्रह पंद्रह नंबर का, ठीक है। कहानी हम लोग पढ़ लिए, मतलब पंद्रह नंबर हम लोग का कंप्लीट हो गया। फिर संक्षेपण आएगा एक दस नंबर का, और एक मुहावरा व्याकरण आएगा, व्याकरण में आप लोगों को विपर्यार्थक शब्द, मुहावरे और लोकोक्ति आएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and thank you and thanks for watching my video. आप लोग एक बार प्लेलिस्ट को विजिट कर लीजिएगा और प्लेलिस्ट के सारे वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए thank you and bye and thanks for watching my video. चलिए थैंक यू.